इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है। इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है। इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुष्प्रभाव के लिए जिम्मेदार नहीं हैं। लेंस एक शून्य शून्य I U M L solution for injection को अकेले या तेजी से काम करने वाले इंसुलिन या अन्य डायबिटीज दवाओं के साथ निर्धारित किया जा सकता है। आपका डॉक्टर या नर्स आपको त्वचा के नीचे इंजेक्शन लगाने का सही तरीका सिखाएँगे। अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए आपको सलाह दी गई खुराक के अनुसार नियमित रूप से इस दवा का उपयोग करना चाहिए। यदि आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपका रक्त शर्करा का स्तर बहुत अधिक बढ़ सकता है, जो आपको गंभीर जटिलताओं के जोखिम में डाल सकता है। यह उपचार कार्यक्रम का केवल एक हिस्सा है जिसमें स्वस्थ आहार, नियमित व्यायाम और वज़न कम करना भी शामिल होना चाहिए, जैसा कि आपके डॉक्टर ने सलाह दी है। इस दवा का सबसे आम दुष्प्रभाव निम्न रक्त शर्करा का स्तर है। इसे रोकने के लिए दवा की केवल सही खुराक इंजेक्ट करना, नियमित भोजन करना और नियमित रूप से अपने रक्त शर्करा के स्तर की निगरानी करना महत्वपूर्ण है। अत्यधिक शराब पीने से भी आपके रक्त शर्करा के स्तर में गिरावट आ सकती है। अन्य दुष्प्रभावों में इंजेक्शन स्थल पर एलर्जी जैसे लालिमा, सूजन या सख्त गांठ शामिल हैं। इंसुलिन लेने के दौरान कुछ लोगों का वज़न बढ़ जाता है। जब आपका ब्लड शुगर लेवल कम हो तो इस दवा का इस्तेमाल न करें। उपचार शुरू करने से पहले अपने डॉक्टर को बताएँ कि क्या आपको कभी किडनी, लिवर या दिल की समस्या हुई है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसका इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। लेंस सॉल्यूशन फॉर इंजेक्शन के लाभ। मधुमेह। Lantus solution for injection insulin का एक मानव निर्मित रूप है जो उच्च रक्त ग्लूकोज शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है। यह इंसुलिन की जगह लेता है जो सामान्य रूप से शरीर में उत्पन्न होता है। ये ग्लूकोज को आपकी कोशिकाओं में जाने में मदद करता है ताकि आपका शरीर ऊर्जा के लिए इसका इस्तेमाल कर सके। रक्त शर्करा के स्तर को कम करने से मधुमेह की गंभीर जटिलताओं जैसे गुर्दे की क्षति, आँखों की क्षति, तंत्रिका समस्याओं और अंगों के नुकसान के जोखिम को कम करने में मदद मिलती है। आपको ये सीखने की आवश्यकता होगी कि इस इंसुलिन को कैसे, कहां और कब इंजेक्ट किया जाए ताकि यह सबसे प्रभावी हो। आहार और व्यायाम के उचित कार्यक्रम के साथ इस दवा को नियमित रूप से लेने से आपको सामान्य, स्वस्थ जीवन जीने में मदद मिलेगी। लेंस सॉल्यूशन फॉर इंजेक्शन के साइड इफ़ेक्ट। अधिकांश दुष्प्रभावों को किसी भी चिकित्सा ध्यान देने की आवश्यकता नहीं होती है और गायब हो जाते हैं क्योंकि आपका शरीर दवा में समायोजित हो जाता है। अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि वे बने रहते हैं या यदि आप उनके बारे में चिंतित हैं। लेंस के सामान्य दुष्प्रभाव। हाइपोग्लाइसीमिया, निम्न रक्त शर्करा का स्तर, उच्च रक्तचाप, पेरिफेरल एडिमा, दस्त, मूत्रपथ के संक्रमण, ऑटो एंटीबॉडी गठन, पीठ दर्द, ऊपरी श्वसन पथ का संक्रमण, मोतियाबिंद। लेंस सॉल्यूशन फॉर इंजेक्शन का इस्तेमाल कैसे करें? आपका डॉक्टर या नर्स आपका मार्गदर्शन करेंगे कि इस दवा का उपयोग कैसे करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।